गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में आज हम फ़िज़िकल एजुकेशन के chapter one planning in sports के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। इसमें जो सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है, वो आ रहा है हमारा fixture. बेसिकली इस पे एग्ज़ाम में five marks three marks even MCQ तक में भी क्वेश्चंस आते हैं। तो सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसमें हम पढ़ेंगे fixture. Fixture बेसिकली क्या होता है? Fixture is the process of arranging the teams in a systematic order in various groups of uh, groups for competition in a physical activity. It means fixture एक ऐसी व्यवस्थित प्रक्रिया है जिसमें हम अलग अलग टीमों को एक सिस्टमेटिक एक क्रमबद्ध तरीके से अरेंज करते हैं। The success of a tournament depend upon the planning of suitable fixture और किसी भी टूर्नामेंट की जो सक्सेस है, जो उसकी सफलता है, वो उसके fixture पे ही डिपेंड करती है। यदि हमने सभी टीमों को उनके अकॉर्डिंग स्थान दिया होगा fixture में और उनके अकॉर्डिंग होगा तो fixture तो टूर्नामेंट उतना ही अच्छा होगा। तो टूर्नामेंट की सफलता भी इस बात पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। अब जब हम fixture की बात करते हैं तो इसमें हम टूर्नामेंट की भी बात करते हैं। तो टूर्नामेंट में टूर्नामेंट किस किस तरीके होते हैं? हम इसमें, हमने पीछे जब हमने देखा, नोट्स में देखा तो उसमें नॉकआउट टूर्नामेंट के बारे में बताया था और लीग टूर्नामेंट के बारे में बताया था। तो एक बार मैं इस वीडियो में आपको नॉकआउट और लीग टूर्नामेंट में डिफरेंस बता देता हूँ। बेसिकली जो नॉकआउट टूर्नामेंट होते हैं, नॉकआउट टूर्नामेंट बेसिकली वो टूर्नामेंट होते हैं जिसमें एक बार जो टीम हार जाती है उसको दोबारा टूर्नामेंट में मैच खेलने नहीं दिया जाता या उसको दोबारा से कम्पीट करने का मौका नहीं मिलता और वो टूर्नामेंट से बाहर कर दी जाती है। लेकिन इसके विपरीत जब लीग टूर्नामेंट की हम बात करते हैं तो लीग टूर्नामेंट में एक टीम को हारने के बाद भी दोबारा टूर्नामेंट में कम्पीट करने का चांस मिलता है। लीग टूर्नामेंट बेसिकली दो तरीके के होते हैं, एक होता है सिंगल लीग टूर्नामेंट और दूसरा होता है double league tournament. Single league में हर एक टीम को दूसरी टीम से एक बार ज़रूर खेलने को मिलता ही मिलता है। और ऐसे ही डबल लीग टूर्नामेंट की जब हम बात करें तो उसमें हर एक टीम को दूसरी टीम के साथ दो बार खेलने को मिलेगा ही मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि नॉकआउट फिक्सचर्स किस तरह से दिए जाते हैं। नॉकआउट fixture में हम बायस देते हैं और सीडिंग देते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ है नॉकआउट में fixture बाय तथा सीडिंग के आधार पर कराए जाते हैं। और अगर हम लीग की बात करते हैं तो लीग में जो fixture तैयार होते हैं वो स्टेयर केस यानी कि सीढ़ीनुमा पद्धति और साइक्लिक पद्धति के आधार पर कराए जाते हैं। अब जो इसमें नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है उसमें हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक में सबसे पहले बात करेंगे हम fixture in a knockout tournament. Fixture in knockout tournament उसमें सबसे पहले हमें जो बेसिक चीज़ समझनी है वो क्या क्या है। सबसे पहले जो चीज़ आ रही है वो आ रही है सीडिंग मेथड। अब ये सीडिंग मेथड है क्या?
It is a procedure by which good teams are placed in a fixture in such a way that stronger team do not meet each other at the very start of a tournament. जब भी हम कोई टूर्नामेंट कराते हैं तो हमें पता होता है कि इस टूर्नामेंट में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम्स भी आएंगी, बहुत ज़्यादा कमज़ोर टीम्स भी होंगी, एक मीडियम एवरेज टीम्स भी होंगी। तो इसमें क्या होता है, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम होती है, सीडिंग में हम क्या करते हैं, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम्स हैं उनको हम शुरू में, ताकि वो आपस में लड़के उस टूर्नामेंट से बाहर ना हो जाएं, इसलिए उनको हम अलग-अलग रखते हैं fixture में, उनको अलग-अलग पेज दिया जाता है ताकि उनको मौका मिल सके कि वो पहले राउंड में इकट्ठा ना खेल के और बाहर ना हो जाएं, इसलिए वो उनको अलग-अलग प्लेस दिया जाता है ताकि वो अच्छे से कम्पीट कर सकें और टूर्नामेंट में भी इंटरेस्ट बना रहे। कई बार ऐसा होता है जो, अ, स्ट्रॉन्ग टीम जब पहले ही राउंड में आपस में खेलती हैं तो वो बाहर हो जाए, उनमें से एक टीम हार कर बाहर हो जाती है, जिससे स्पेक्टेटर्स का जो उत्साह होता है वो उत्साह भी उस टूर्नामेंट में कम हो जाता है। इसलिए सीडिंग एक बेसिकली एडवांटेज दिया जाता है उन स्ट्रॉन्ग टीम्स को जिनके लेवल के बारे में हमें पहले से ही पता होता है, इसलिए हम उन टीम्स को उस fixture में ऐसे एडजस्ट करते हैं जिससे वो पहले ही राउंड में आपस में खेल के बाहर ना हो जाएं। It is done to overcome the drawbacks of a single knockout tournament. Seeding can be done only if the standard of the team are known before the start of the tournament. तो मैंने भी आपको जैसे बताया कि ये हम तभी देते हैं जब हमें उन टीम्स के स्तर के बारे में पता होता है। Then next जो टॉपिक आ रहा है वो आ रहा है हमारा स्पेशल सीडिंग। सीडिंग की तरह स्पेशल सीडिंग भी एक स्पेशल, अ, सीडिंग में है, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। उसमें डिफरेंस ये है कि स्पेशल सीडिंग जब हम देते हैं, it is a method of seeding in which the players और team directly participate in the quarter finals और सेमीफाइनल मैचेस। इसमें क्या होता है, बेसिकली जो हम जिन टीम को हम स्पेशल सीडिंग देते हैं वो बेसिकली पहले इनिशियल राउंड्स में ना खेल के डायरेक्ट या तो क्वार्टर फाइनल में पार्टिसिपेट करती है या फिर सेमी फाइनल्स में। अब इसके बाद नेक्स्ट जो बात करेंगे हम वो करेंगे बायस के बारे में। बाय क्या चीज़ होती है? Bye is a privilege given to a team which is decided generally by seeding it और by draw of lots. It means the avoiding of playing a match in first round of the tournament. Basically bye क्या है? बाय एक विशेषाधिकार है जो किसी भी टीम को प्रदान किया जाता है, जिससे वो किसी भी टीम, जिस टीम को बाय दी जाएगी वो पहले राउंड में ना खेल के डायरेक्ट दूसरे राउंड में खेलेगी। तो ये एक विशेषाधिकार है जो fixture में टीम्स को दिया जाता है। Then next जो इसके अंदर आ रहा है वो आ रहा है the number of byes that should be given in a tournament is decided by finding the difference between the number of teams and the next power of 2। अर्थात कि जो हम बाय देते हैं वो किस तरह दिया जाता है, इसमें दिया जाता है जैसे नंबर ऑफ टीम हमारा है, इसमें नंबर ऑफ टीम मान लो हमारा, अ, 17 है, तो हमारे जो नंबर ऑफ़ टीम एन जो है वो हो गया सेवनटीन और जब हमें देखना पड़ेगा कि हमें बाय कैसे देने तो हम सेवनटीन और उसकी नेक्स्ट पावर के बीच का जो डिफरेंस है, वो देखेंगे तो वो हमारी बायज हो जाएँगी। जैसे एक एग्जांपल के थ्रू मैं ये आपको समझाऊँगा। देखिए, इस एग्जांपल में देखिए टोटल नंबर ऑफ़ बायज निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है two to power n minus n यहाँ पे टू टू पावर एन जो है वो है next power of two and जो एन है वो total number of teams then इसको एग्जांपल के जब हम पूरा देखें तो ये आ रहा है if total number of team seventeen अगर हमारी नंबर ऑफ़ टीम सेवनटीन है then number of byes equal to two to power n minus n n तो यहाँ पे हमारा सेवनटीन हो जाएगा। और जब हम टू की नेक्स्ट पावर देखेंगे सेवनटीन के बाद तो वो क्या आएगी? थर्टी टू तो यहाँ पे टू टू पावर एन क्या हो गया? Two to power five minus seventeen equal यानी कि थर्टी टू माइनस सेवनटीन और total number of bye equals to fifteen ये था हमारा बाय देन मेथड अब जो नेक्स्ट जो आ रहा है कि किस तरह से हमें नॉकआउट मैचों के लिए फिक्सचर बनाना है। अब सबसे पहला जो फॉर्मूला उसमें लगेगा, जो सबसे पहला स्टेप होगा फिक्सचर में, वो होगा पहले देखना कि टोटल नंबर ऑफ़ मैचेस इस फिक्सचर में कितने होने चाहिए। तो उसका जो फॉर्मूला है वो है हमारा एन माइनस वन मान लीजिए अगर किसी टूर्नामेंट में ग्यारह टीम्स हैं तो जब उसमें हम ये फॉर्मूला पुट करते हैं तो टोटल नंबर ऑफ़ मैचेस कितने आएँगे? Total number of matches equal to n minus one equal to eleven minus one equals to ten तो हमें नंबर ऑफ़ जो मैचेस है वो मिल गए। देन नेक्स्ट स्टेप जो आता है नंबर ऑफ़ मैचेस के बाद वो आता है number of rounds number of rounds means two to power n अर्थात जो यहाँ पे एन है वो नंबर ऑफ़ राउंड्स हैं। It means the total number of rounds that should be played during the tournament इसका अर्थ है कि कितने उस टूर्नामेंट में टोटल राउंड्स खेले जाएँगे। If the number of teams is a power of two then number of rounds will exactly the multiple of two up to that number. It means ये है कि जैसे मान लो कोई भी जो हमारे को नंबर ऑफ़ टीम है, जैसे वो सिक्सटीन है एट है तो ये क्या है, ये मल्टीपल ऑफ़ टू है। तो इनके लिए जो हमें नेक्स्ट पावर लेंगे, जो हम नंबर ऑफ़ राउंड्स के जो नेक्स्ट पावर लेंगे, वो इनके बराबर लेंगे, जैसे two to power four equals to four rounds और दूसरा केस क्या है? If number of teams is not a power of two the number of rounds will be equal to the multiple of next power of two अर्थात ट्वेंटी वन टीम्स हैं। तो जब हम ट्वेंटी वन टीम्स की बात करते हैं तो टू की नेक्स्ट पावर क्या आएगी? टू की नेक्स्ट पावर बेसिकली आएगी two to power five equals to thirty two यानी कि थर्टी टू हमारा ट्वेंटी वन से ज़्यादा है तो हम लेंगे थर्टी टू अगर हम इससे कम देखें तो टू टू पावर फोर करते हैं तो वहाँ सिक्सटीन आता है। तो वो नहीं ले सकते क्योंकि वो इस ट्वेंटी वन टीम से कम है, इसलिए हम क्या लेंगे थर्टी टू यानी कि वहाँ पे नंबर ऑफ़ राउंड्स कितने हो जाएँगे? फाइव राउंड्स ठीक है? अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ़ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा वो इसमें हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ़ बढ़ रहे हैं। Next step basically the number of team in each half हमें नंबर ऑफ़ टीम्स निकालनी है ईच हाफ़ में। अगर नंबर ऑफ़ टीम्स इवन है, जैसे टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन, ट्वेंटी, तो जो फॉर्मूला लगेगा number of teams upper half और लोअर हाफ निकालने के वो लगेगा एन बाय टू। और अगर नंबर ऑफ टीम्स ऑड हैं तो अपर हाफ और लोअर हाफ निकालने के जो फॉर्मूला लगेगा वो N plus one upon two और N minus one upon two. यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिया गया है इसमें आपको ये सारा समझ में आ जाएगा। जैसे नंबर ऑफ टीम फिफ्टीन है तो यहाँ पे N plus one upon two किया तो आपको अपर हाफ और लोअर हाफ दोनों में टीम्स मिल गई। Then next जो आता है नंबर ऑफ बायज काउंट करना। जैसे मैंने पीछे आपको बताया था नंबर ऑफ बायज हम कैसे काउंट करते हैं। बायज क्या है? बाय बेसिकली एक प्रिविलेज है जो टीम को मिलता है जिससे वो पहले इनिशियल राउंड में ना खेल के सेकंड राउंड में खेलती है। तो अगर एक एग्जाम्पल के थ्रू हम देखें कि बायज कैसे काउंट की जाती हैं तो वो देखा जाएगा कि total number of teams equal to nineteen, then next power of two after nineteen equals to thirty two, then thirty two में से हम नाइनटीन माइनस करेंगे तो हमें बायज को मिल जाएंगे कि बायज कितनी आएंगी। ऐसे ही अगर हम total number of team twelve देखें तो नेक्स्ट पावर ऑफ टू जो इससे ज़्यादा होती है सिक्सटीन, तो यहाँ पे जब हम बाय काउंट करेंगे तो यहाँ पे बायज कितनी आएंगी फोर। Then next जो फॉर्मूला इसमें आएगा वो आएगा number of byes in upper half and lower half. अब जो नंबर ऑफ बायज हमें यहाँ पे मिला है, जैसे इसमें फोर मिला और इसमें हमें थर्टीन मिला, तो अब इनको हम अपर हाफ और लोअर हाफ में कैसे डिवाइड करेंगे, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है number of byes in upper half equals to N B minus one upon two. N B, इधर जो एन बी है वो क्या स्टैंड करता है, N B means number of byes. Then number of byes in lower half, number of byes in lower half जो आएंगी वो आएंगी N B plus one upon two. Then अब एक एग्जाम्पल के थ्रू हम आप इसको समझाएंगे। हम इसको अब देखिए नंबर ऑफ बायज हमारी जो थी थर्टीन थी, तो हमने number of byes in upper half N B minus one upon two को फॉर्मूला पुट करके निकाली, और number of byes in lower half तो N B plus one upon two करके निकाल दी, वो यहाँ पे हमें सिक्स और सेवन बायज मिल गई। अब जब हमने बायज निकाल ली हैं तो उन बायज को हम किस तरह से पुटअप करेंगे fixture में, उसका एक प्रोसीजर होता है जो प्री डिफाइंड फिक्स, प्रोसीजर है। इसमें जो first bye given to the last team of lower half, अर्थात इसमें जो पहली बाय दी जाएगी वो निम्न अर्ध यानी कि जो लोअर हाफ है उसकी लास्ट टीम को दी जाएगी। इसके बाद second bye given to the first team of upper half, मतलब जो दूसरी बाय दी जाएगी वो अपर हाफ की सबसे पहली टीम को दी जाएगी। Then third bye given to first team of lower half, अर्थात जो तीसरी बाय दी जा रही है, बेसिकली जो तीसरी बाय दी जा रही है वो किसको दी जाएगी, लोअर हाफ की फर्स्ट टीम को। And the fourth bye given to the last team of upper half, अर्थात चौथी बाय ऊपर अर्ध की जो लास्ट टीम है, आखिरी टीम है, उसको दी जाएगी। Then इसके बाद चार बाय जैसे हम दे लेंगे, अब मान लीजिए बायस की संख्या पाँच है, सात है, आठ है, तो वो सेम प्रोसीजर ऐसे ही पूरा फॉलो किया जाएगा जितनी भी बायज आएंगी। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है, कई बार हमें fixture में, नॉकआउट fixture में सीडिंग देनी होती है। तो सीडिंग देने के लिए, सीडिंग आपको जैसे अभी मैंने बताया था कि सीडिंग क्या होता है, बेसिकली एक एडवांटेज है बेसिकली इसमें क्या आता है, जो स्ट्रॉन्ग टीम्स को हम पहले राउंड में वो आपस में ना खेल के बाहर इसलिए हम देते हैं उनको। तो क्या करते हैं हम इसमें बेसिकली सीडिंग को कैसे पुट करना है, मान लीजिए total number of team six है और next power of two after six equal to eight, तो नंबर ऑफ बायस हमारी क्या आई, eight minus six equal to two. Then seeding को कैसे प्लेस किया जाएगा, सीडिंग को प्लेस करने का तरीका वही तरीका है जैसे हम बायस को किसी फिक्सचर में प्लेस करते हैं। इसमें जो last of lower half and the first of upper half, seeding कहाँ दी जाएगी, लोअर हाफ की लास्ट टीम को और फर्स्ट टीम को अपर हाफ की, ठीक है। जैसे number of matches six minus one five है, यहाँ पे पाँच मैचेस होने हैं, तो हमने एक छोटा सा फिक्सचर बनाया हुआ है। देखिए फिक्सचर ये जो बना रखा है इसमें आपको पता चल रहा है सब। अपर हाफ में तीन टीम्स आ गई, लोअर हाफ में तीन टीम्स आ गई। अब यहाँ पे बाय पहले एक यहाँ आई, क्योंकि दो बायज आई थी तो एक बाय ये दे दी हमने, एक बाय ऊपर दे दी। अब सीडिंग हमने फिक्स करनी थी, तो मैंने क्या बताया था कि बाय और सीडिंग देने का प्रोसीजर जो होता है वो बिल्कुल सेम होता है। तो सीडिंग हमने फर्स्ट सीडिंग यहाँ दे दी और सेकंड सीडिंग यहाँ दे दी। ये था आपका नॉकआउट फिक्सचर बनाने के स्टेप बाय स्टेप पूरा डिस्क्रिप्शन कि आपको अगर नॉकआउट फिक्सचर बनाने के लिए आता है एग्जाम में फाइव मार्क्स का क्वेश्चन, तो आपको कैसे ये नॉकआउट फिक्सचर बनाना है। अब एक एग्जाम्पल के तौर पे हम पूरे फिक्सचर को देख लेंगे। A fixture of 19 teams on the knockout basis. तो सबसे पहले क्या स्टेप था हमारा, टोटल नंबर ऑफ मैचेस का, जैसे एन माइनस वन तो यहाँ पे 18 आ गया। Then total number of rounds, तो टू टू पावर एन, तो 19 से नेक्स्ट 19 से हाईएस्ट पावर ऑफ टू कौन सी है, 32, यानी कि टू टू पावर फाइव, तो नंबर ऑफ राउंड्स जो आ गए वो हमारे आ गए फाइव। देन नेक्स्ट जो स्टेप आ रहा है वो आ रहा है total number of team in upper half. तो अपर हाफ में जो टोटल नंबर ऑफ टीम है वो कितनी होंगी, N plus one upon two इसका फॉर्मूला है, और लोअर हाफ के लिए N N minus one upon two. तो अपर हाफ और लोअर हाफ में हमें टीम्स मिल जाएंगी ten nine nine. Then total number of byes, next power of two minus total team. तो नेक्स्ट पावर ऑफ टू हमारी यहाँ पे कितनी आई थी, थर्टी टू, तो थर्टी टू हमने यहाँ पुटअप कर लिया। देन टीम टोटल कितनी थी हमारी, नाइनटीन, तो नाइनटीन को हमने यहाँ पुटअप कर लिया, तो ये हो गया थर्टीन बाइज। अब हमारे पास बाइज भी आ गई। अब इसके बाद जो लास्ट कैलकुलेशन इसमें आएगी वो कैलकुलेशन आएगी कि how we fix the byes और कितनी बाइज कौन से हाफ में, कितन, कौन से हाफ में कितनी बाइज आएंगी। तो total number of byes in upper half, upper half का फॉर्मूला जो था वो था N B minus one upon two, और total number of byes in lower half N B plus one upon two, जिससे हमें सिक्स और सेवन बाइज मिल गई। अब हम जो फिक्सचर तैयार करेंगे उस फिक्सचर को देख लीजिए। सबसे पहले हम फिक्सचर में काउंट लिखेंगे सीक्वेंस की कितनी टीम्स हैं, देन उसको हम अपर हाफ और लोअर हाफ में डिवाइड करेंगे। अपर हाफ में लोअर हाफ में डिवाइड करने के लिए हमें अपर हाफ में टेन टीम्स आई थी और लोअर हाफ में नाइन टीम्स, तो अपर हाफ और लोअर हाफ हमने डिवाइड कर दिया, अपर हाफ में टेन टीम्स आ गई और लोअर हाफ में नाइन टीम्स। अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो आता है हमारा बाइज देने का। तो बाइज हमारी बेसिकली कितनी आई थी, थर्टीन बाइज, थर्टीन बाइज आई थी, इसका हमने डिसाइड किया तो अपर हाफ में सिक्स आएंगी और लोअर हाफ में सेवन। तो बाइज देने का प्रोसीजर जो था उसको हम शुरू से करेंगे कि फर्स्ट बाय जो आएगी हमारी लोअर हाफ की लास्ट टीम को दी जाएगी, सेकंड बाय अपर हाफ की फर्स्ट टीम, थर्ड बाय लोअर हाफ़ की फ़र्स्ट टीम और फोर्थ बाय अपर हाफ़ की लास्ट टीम। अब ये चार बायज हमने पुट कर दिए हैं और इसके बाद जितनी भी बायज होंगी वो सेम सीक्वेंस से फॉलो की जाएँगी। देखिए जैसे बाय फाइव इधर आ गई, bye six, then bye seven, bye eight, तो ऐसे ये सारी हमारी थर्टीन बायज यहाँ पे पुटअप कर दी गई हैं। अब इसके बाद हमें देखना है कि अब मैचेस कैसे फिक्स किए जाएँगे। तो जिन टीम्स को पहले बाय मिली है वो फ़र्स्ट राउंड से एग्जाम्प्टेड है, मतलब वो फ़र्स्ट राउंड में मैचेस नहीं खेलेंगे। तो फ़र्स्ट राउंड ये हमारा है जो उसमें कौन कौन सी टीम का मैच होगा, यहाँ पे फोर और फाइव का, सिक्स और सेवन का, और यहाँ पे लास्ट फोर्टीन एंड फिफ्टीन का। अब जो इनमें से विनर हैं वो यहाँ से आगे पहुँच जाएँगे। तो उसके बाद जब हम सेकंड राउंड में बढ़ेंगे तो बाईस वाले दोनों टीम यहाँ पे खेलेंगी, फिर यहाँ जो बाय वाली टीम है उसके बाद जो यहाँ से विनर आया वो खेलेगा, इसके बाद यहाँ से जो विनर आया और यहाँ से जो बाय वाला वो यहाँ बढ़ेगा, इधर से बाय वाला, ऐसे ये सीक्वेंस सब में फॉलो होगा। उसके बाद जैसे जैसे हर राउंड से एक विनर निकलता जाएगा वो आगे जाके नेक्स्ट राउंड में मैचेस खेलता जाएगा और यहाँ पे वो सेमीफाइनल्स में पहुँचेंगे और देन फाइनल्स में हमें एक लास्ट में विनर मिल जाएगा। अब आप देखिए इसकी कैलकुलेशन की हमें यहाँ पे नंबर ऑफ मैचेस कितने होने थे, 18, तो ये नंबर ऑफ मैचेस हमारे यहाँ पे 18 शो हो रहे हैं। Number of round one two three four five, number of byes thirteen, जैसे आप काउंट कर लीजिए, देखिए थर्टीन बायज यहाँ पे आपकी हैं। अब सिक्स बाय अपर हाफ में होनी चाहिए और सेवन बाय लोअर हाफ में, तो वो भी हमारे यहाँ पे हैं। तो ये हमारा जो फिक्सचर है ये प्रॉपर करेक्ट फिक्सचर है नॉकआउट फिक्सचर्स का। और यदि यहीं पे हमें सीडिंग देना होता तो हम सीडिंग कैसे देते, मान लीजिए हमें इसी फिक्सचर में चार सीडिंग देनी है तो हम वो सीडिंग कैसे देते। देखिए मान लीजिए एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ। जैसे हमने एक फिक्सचर बनाया ट्वेल्व टीम का, सेम प्रोसीजर है, लास्ट में आके जो फिक्सचर तैयार किया जा रहा है, जैसे हमने first bye the, second bye the, third bye दी और फोर्थ बाय दी, वैसे हमें चार टीम्स को इसमें सीडिंग करनी थी। तो हमने क्या किया, जहाँ पे फर्स्ट बाय दिए थे वहाँ फर्स्ट टीम को सीडेड कर दिया गया, सेकंड बाय पे सेकंड टीम को, थर्ड बाय पे थर्ड टीम को और फोर्थ बाय पे फोर्थ टीम को। इस तरह से हम किसी भी क्वेश्चन में अगर सीडिंग का वो आता है कि आपको सीडिंग करनी है चार टीम को, तो हम इसी प्रोसीजर के थ्रू सीडिंग प्रोवाइड करेंगे।